Welcome back friends. Friends, मैं आज लेकर आया हूँ एक बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट रूल जिसको अक्सर एग्ज़ाम में पूछा जाता है और स्पोकन में भी इसका मोस्टली यूज़ किया जाता है। आज का टॉपिक है नो सूनर देन कंजक्शन, जिसका हिंदी मीनिंग होता है ही था, या फिर की के सेंस में भी इसको यूज़ करते हैं। नो सूनर देन को दो हेल्पिंग Verb के साथ में यूज़ किया जाता है, फर्स्ट हैड के साथ और सेकंड डिड के साथ। दोनों के साथ सेपरेट फॉर्मूले देख लेते हैं। No sooner plus had plus subject plus verb की थर्ड फॉर्म। जैसे कि आप जानते हैं कि हैड के साथ Verb की थर्ड फॉर्म का ही यूज़ किया जाता है। इसके बाद object plus then plus sentence, जो लास्ट का सेंटेंस होगा देन के बाद उस सेंटेंस को राइट करेंगे या बोलेंगे। Second formula no sooner plus did plus subject plus verb की फर्स्ट फॉर्म। यहाँ सिर्फ एक ही चीज़ का डिफरेंस रहेगा, Verb की फर्स्ट फॉर्म और थर्ड फॉर्म का। हैड के साथ Verb की थर्ड फॉर्म और डिड के साथ Verb की फर्स्ट फॉर्म। बाकी का शेष फॉर्मूला सेम रहेगा। नो सूनर के साथ में T H A N then का यूज़ किया जा रहा है, ना कि T H E N. T H E N और टी एच ए एन में बहुत डिफरेंस है। आप यहाँ पर T H A N then का यूज़ करें। नो सूनर देन को एग्जाम्पल के द्वारा बेहतर तरीके से समझा जा सकता है। फर्स्ट एग्जाम्पल, वह घर से निकला ही था कि बारिश होने लगी। या इस तरीके से भी हिंदी में बोल सकते हैं, वह घर से निकला कि बारिश होने लगी, या फिर जैसे ही वह घर से निकला कि बारिश होने लगी। आप हिंदी में किसी तरीके से भी अपना सेंस निकाल सकते हैं, लेकिन इंग्लिश में सिर्फ एक ही तरीके से बनेगा, हैड के साथ या फिर डिड के साथ। पहले बनाते हैं हैड के साथ। No sooner had he come out of his home than it started raining. Did के साथ बनाएंगे इसी को। No sooner did he come out of his home than it started raining. Police ने देखा ही था कि वह भाग गया। पुलिस ने देखा ही था कि वह भाग गया, या जैसे ही पुलिस ने देखा वह भाग गया। No sooner had the police seen than he ran away. No sooner did police see than he ran away.
हम स्टेशन पहुँचे ही थे कि ट्रेन चल दी। No sooner had we reached the station than the train left. No sooner did we reach the station than the train left. मैं सोया ही था कि कोई चिल्लाने लगा। No sooner had I slept than someone started shouting. No sooner did I sleep than someone started shouting. Ram को मैंने फ़ोन किया ही था कि उसका मैसेज आ गया। No sooner had I called Ram than he messaged me. No sooner did I call Ram than he messaged me. Friends, मैं आशा करता हूँ कि ये कंजक्शन आपको बेहतर तरीके से समझ में आया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और यदि आप चैनल पर न्यू हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर पुश करें ताकि आपको मेरी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए all the best, take care, bye.